गुजरात वाले अडानी जी की तिजोरी दरअसल तिजोरी नहीं है, बल्कि सिंटेक्स की टंकी है, जिसमें इतना पैसा भरा है, इतना पैसा भरा है जिसका कोई मोल नहीं। ऐसा ही आजकल कानपुर और कन्नौज से भी तस्वीरें आ रही हैं। तो ऐसा लगता है कि मानो भारत में पैसा ही पैसा है, लेकिन एक तस्वीर है जो पैसे को बता देती है कि भारत में उतना पैसा नहीं है जितना दिखता है। ये तस्वीर देखिए, जब भारत देश में ये चमचमाते सितारे, जिनकी एक दिन की तनख्वाह भी करोड़ों में होगी, अगर वो भी भारत में पान मसाला बेचना पड़ जाए तो आप सोच सकते हैं कि गरीबी किस कदर होगी। ये सूट बूट वाले लोग भी भारत में अगर तंबाकू बेच रहे हैं और नीचे लिखते हैं पहचान कामयाबी की, तो आप सोच सकते हैं कि तनख्वाह कितनी होगी। तो गरीबी का स्तर इसी बात से लगा लीजिए कि भारत में ये सूट बूट वाले कलाकार भी अब पान मसाला बेचने निकल पड़े हैं। लेकिन इस हकीकत से इतर एक और हकीकत आपको दिखाता हूं। ये दिल्ली की तस्वीरें हैं। दिल्ली के कश्मीरी गेट के पास इस वक्त मैं मौजूद हूं। यहाँ पर ठंड का जैसे जैसे प्रकोप बढ़ रहा है, वैसे वैसे ये तस्वीरें भी आपको देखनी चाहिए कि ठंड में जब बैठ के बड़े बड़े नेता बड़े बड़े दफ्तरों में बड़े बड़े हीटरों के बीच तापमान को नियंत्रित करके बड़े बड़े फैसले लेते हैं और कहते हैं सबका साथ है, सबका विश्वास है और सबका विकास है, तो विकास दरअसल दरी डालकर यूं सो रहा है। विकास दरअसल विकास नाम की कंबल डालकर यूं सो रहा है। आप उस कंबल को भी देख सकते हैं और पहचान सकते हैं कि कौन से कंबल में कौन सा विकास सो रहा है। ऐसे में कुछ लोगों से यहाँ बातचीत करूंगा। क्यों भैया, यहाँ कैसे ठंड हो रही है, कहाँ हो, घर वर नहीं है?
घर तो सर है लेकिन दूर है, बिहार में पड़ता है।
तो यहाँ कैसे रैन बसेरा है, रैन बसेरे में चले जाओ।
रैन बसेरे में जाते हैं, कभी भीड़ हो जाता है तो यहाँ जाते हैं पटरी पर।
कब तक रहोगे यहाँ?
यहाँ रहेंगे जनवरी तक ख़त्म हो जाएगा तो चले जाएंगे।
खुद मत खत्म हो जाना, ठंड बहुत है।
अब सर हम काम करते हैं, मार्केट में रहते हैं, उधर जाते हैं दिन में काम करने, घंटा घर के तरफ, चांदनी चौक।
तो दिन भर काम करते हैं, फिर रात में यहाँ आ जाते हैं।
उधर आते हैं, उधर से आते हैं नौ बजे रात में, तो वहाँ रैन बसेरे में जगह नहीं मिलता है तो यहाँ जाते हैं।
इनके पास तो मान लीजिए कंबल है, इन्होंने व्यवस्था कर ली अपनी, सड़क पर ही है हालांकि व्यवस्था है। आपका कहाँ है?
हमारे सर थोड़ा सा बिस्तर है, वही बिछा के सो जाते हैं।
थोड़ा सा बिस्तर है, वही बिछाकर सो जाते हैं। तो ये तस्वीर आप देख लीजिए, और इस तस्वीर को ऐसा नहीं है कि मैं आपको दिखा रहा हूं, ये तस्वीर दरअसल मुख्यमंत्री जी भी देख रहे हैं। मुख्यमंत्री जी कहां से देख रहे हैं? मुख्यमंत्री जी देख रहे हैं वहां से, उस कोने से। तो मुख्यमंत्री की मुस्कुराती हुई तस्वीर लगी हुई है जो दिखा रही है कि क्या है। उस तस्वीर को भी देख लीजिए।
ये मुख्यमंत्री जी हैं और ये है हमारे देश के जनता जिनको कहा जाता है। सार्वजनिक जगह है, क्यों बीड़ी पी रहे हैं?
बीड़ी पीना तो पड़ेगा।
बीड़ी तो पीना पड़ेगा, सार्वजनिक जगह है।
का सर्विस जगह ये हमारा घर ही है।
ये घर है तुम्हारा, किसने कहा ये घर है?
हमारा घर है।
कहाँ से? पट्टा है, कागज है?
हाँ?
बीड़ी को फेंकिए उधर। सार्वजनिक जगह पर बीड़ी पी रहे हैं, हैं?
नहीं पी रहे हैं।
पीते रहेंगे, कोई डर नहीं है।
हम्म।
आइए पुलिस से बात करवाएं आपकी।
हाँ किसी से बात करा किसी से बात करा दो।
हाँ? इधर रुको, इधर रुको, इधर रुको। क्या नाम है आपका?
हाँ?
नाम क्या है?
किसका? मेरा राज राज।
नाम बताओ। राज, सार्वजनिक जगह पर बीड़ी पी रहे हो, कानून तोड़ रहे हो, कोई डर नहीं है?
हाँ। नहीं है डर नहीं है।
हैं? शक्ल दिखाइए इनकी जरा, इनको कोई डर नहीं है कानून का।
हम्म।
ठीक है, चलिए। तो ये कानून से बेडर और निडर, तो जनता भी दरअसल बड़ी अपने आप में मदमस्त है, जो दरअसल किसी से डरना तो जानती ही नहीं, लेकिन फिर भी तो ये जो लोग राहत सो रहे हैं उसके पास सुगंध के लिए, जैसे कानपुर और कन्नौज से आजकल इत्र की खुशबू चमक रही है, यहाँ भी खुशबू ही खुशबू चमक रही है। ये गंदगी का अंबार है जिसके बगल में ये लोग अपना आशियाना लगाकर सोते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि कहाँ कितना विकास है, कितना किसका साथ है, कितना किसका विश्वास है। कहाँ से आए हैं आप? कहाँ से आए हैं?
यहीं रहता हूँ इलाहाबाद।
यहीं रहता हूँ, यही पता है। अब चिट्ठी इट्ठी आएगा, संदेश आएगा तो क्या लिखेंगे कि कहाँ किस पते पर भेजनी है?
तीस साल हो गए भाई मुझे।
बीस साल हो गए, यही स्थायी पता है, यहीं रहते हैं।
यहीं रहता हूँ।
यहाँ से तो बहुत नेता वेता लोग निकलते हैं, दिल्ली का मेन रोड है, देखा है आपको कोई व्यवस्था?
बस व्यवस्था अपना कम्बल चद्दर है अपना अपना लेट जाते हैं हम लोग। दिन में काम करते हैं अपना।
तो रैन बसेरा भी तो है, बताते हैं कि रैन बसेरे,
ये पड़ जाती है सर। रैन बसेरे में गंदा है चिल्लड़ पड़ जाते हैं सर इसलिए मैं अपना कम्बल वम्बल लेके रहते हैं।
ठीक है, रैन बसेरा कितनी दूर है यहाँ से आपके पास?
पास में ही है।
चलिए ठीक है, रैन बसेरे की भी हकीकत आपको दिखाएंगे, लेकिन ये जो जगह है इसको भी दिखाना जरूरी था। आप देखिएगा कि किस तरीके से लोग यहाँ रहने को मजबूर है। क्या नाम रहा आपका?
शोभन सिंह शोभन सिंह तो इधर ही गए पचास साल से गए नहीं।
हैं? कहाँ के रहने वाले हैं? चलो ठीक है, बढ़िया है। तो ये तस्वीरें हैं और मुख्यमंत्री जी मुस्कुरा भी रहे हैं। चांदनी चौक का पुनर्विकास दिल्ली की जनता को समर्पित बधाई। तो ये बधाई है, सबको बधाई हो, सभी को बधाई हो। पहले ही मना कर रहे हैं, अरे कुछ नहीं बात करेंगे भाई आपसे। तो ये सब देखिए, मनोज तिवारी जी की भी फोटो लगी है। तो फोटो तो नेताओं की दुरुस्त है, हर नेता की अपनी अपनी फोटो है, अपनी अपनी तस्वीर है, लेकिन यहां से लेकर आप कितना भी लंबा चले जाइएगा, ये किसी और का रखा हुआ है गद्दा वद्दा बिस्तरा, यहाँ आके वो खोलेंगे तब सोएंगे। आप लोग ऐसे ही रखकर चले जाते हैं यहाँ पर।
हाँ कंबल तो ले जाते हैं साथ में, ये छोड़ जाते हैं ऐसे ही।
अच्छा, ये छोड़ जाते हैं। और ये जितने आपको बिस्तर दिख रहे हैं ये दरअसल लोगों के लिए रहने की जगह है। तो ये कश्मीरी गेट का नज़ारा है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जहाँ पर ये लोग रहते हैं और इस तरीके से कामकाज करते हैं। तो ये मैं आपको दिखा रहा था।
ये मेन रोड है, मेन सड़क है और सामने बड़े-बड़े एक्टर की फोटो है, उधर हमारे नेताओं की, मुख्यमंत्री जी की फोटो है। जी, क्या कहना चाह रहे थे आप?
ठंड में मर रहे हैं यहाँ पे, कमल बिस्तर है नहीं सर जी, बताओ ठंड में मर रहे हैं यहाँ पे, बड़ा जगह नहीं है सोने के लिए, क्या करें बताओ।
कहाँ से आए आप?
गोरखपुर का।
क्या, क्या काम करने आए थे?
पार्टी पार्टी शादी ब्याह का।
शादी ब्याह के लिए आए थे?
हाँ।
तो यहाँ कैसे आ गए?
मैं यहाँ भटक रहे हैं बाबू जी, क्या करें बताओ।
वापस नहीं जाओगे?
पैसे नहीं है, अब कहाँ जाऊँ वापस में, पैसे नहीं है मेरे पास।
यहीं रहेंगे?
हाँ।
कोई व्यवस्था किसी के द्वारा की गई?
कोई नहीं किया, कोई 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 व्यवस्था नहीं है बाबू जी।
चलो ठीक है, बढ़िया है। तो ये तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ जहां पर इस तरीके का कुछ माहौल है। अब चलिए जरा रैन बसेरे की तरफ भी देख लेते हैं कि रैन बसेरा क्या कह रहा है। तो रैन बसेरे की तरफ चलेंगे और जानेंगे कि रैन बसेरे की हकीकत क्या है। रैन बसेरा चलते हैं जरा। तो हम कश्मीरी गेट के उस तरफ वाले हिस्से पर थे जहां से आपको दिखा रहे थे कि सड़क पर किस तरह से लोग रह रहे हैं। अब हम आए हैं इस तरफ, इस तरफ माने रैन बसेरा। तो ये है रैन, सबको दिखाइए, ये है रैन और ये रहा आपका बसेरा। ये इधर पर है बसेरा, तो वहां पर है सारी रैन और इधर पर है बसेरा। हालांकि ये जो रैन बसेरा है, यहाँ पर अगर मैं सुविधाओं की बात करूं या फिर साफ सफाई की बात करूं तो ठीक ठाक ही नजर आती है। ये रैन बसेरा है जिसको हम दिखाएंगे आपको। यहाँ पर बाकायदा चेकलिस्ट भी लगी है, facilities at night shelter, washroom through normal supply. आप यहाँ के इंचार्ज हैं, नाम बताइएगा अपना।
जतिन नाम है जी।
जतिन जी।
जतिन।
जतिन जी, तो ये यहाँ पर जो फैसिलिटीज वगैरह उनके बारे में लिखा हुआ है।
जी। ये ट्यूबलाइट आर्ट।
ट्यूबलाइट पॉइंट्स आठ हैं, सीलिंग फैंस चार हैं, एग्जॉस्ट फैंस दो हैं, बाकायदा सब कुछ है।
जी।
जो लोग आते हैं उनका नाम भी रजिस्टर करते हैं आप।
जी जी जी।
तो एक रात में मतलब कुल कितने लोग आपके यहाँ आ रहे होंगे आज?
जी और बीस जने बेड फुल हो जाते हैं और दस उसमें आते हैं सोने के लिए, मतलब तीस पैंतीस आ जाते हैं। और रात को रेस्क्यू होता है जो मतलब रोड वोड पे।
नहीं मतलब ये बताइएगा मुझे, मैं भी देख रहा था सड़क के उस तरफ काफी लोग सड़क पर सो रहे थे।
अच्छा अच्छा, नहीं मतलब अभी रात के टाइम रेस्क्यू होगा, जो जो आ जाएंगे रात के टाइम, वही मंदिर वंदिर खुला हुआ है, कार से कराते हैं,
रेस्क्यू कैसे कराते हैं? कार से। जो जो लोग सो रहे होते हैं उनको
उनको कार में डालते हैं और यहाँ पे ले आते हैं सोना सुलाने के लिए जी।
चलिए ठीक है। तो यहाँ की व्यवस्थाएं तो ठीक है हालांकि। तो आपको जैसे कि दिखाएं ये बिस्तर वगैरह हैं जिसमें बीस लोगों की कैपेसिटी है, जैसे कि और भी जगह कहीं होती है। इसके बाजू में भी एक जगह है जहां पर बताया जा रहा है कि दस लोग सो सकते हैं। तो ये बाजू की जगह है जहां पर दस लोग सो सकते हैं। ये एक और टेंट नुमा जगह है और बताया जा रहा है कि यहीं से गाड़ी जो है वो रेस्क्यू करने का काम करती है। तो ये टेंट है जहां पर दस लोग और जो है वो सो सकते हैं। गंदगी की क्या बात करूं, गंदगी तो आप कहेंगे कि हर जगह ही है, तो गंदगी का तो अंबार यहाँ भी है, गंदगी का अंबार तो यहाँ भी है। एमसीडी नाम की कोई चीज है यहाँ?
हाँ जी।
एमसीडी नाम की साफ सफाई कचरा व्यवस्था उठाने की कोई चीज है यहाँ?
उनसे बात कीजिए।
चलिए ठीक है। एमसीडी वगैरह ये गंदगी कितनी है इधर?
गंदगी होती है सुबह शाम, अभी मंदिर खुला हुआ है, अभी खाया हुआ है इसलिए गंदगी हो गई।
मंदिर का नाम क्यों ले रहे हो? मंदिर से इसका क्या मतलब इतनी गंदगी का?
अरे वो खाना वाना खाते हैं, फेंक वैक देते हैं, बस ये होता है।
अच्छा चलो, खाना वाना खाते हैं, फेंक वेंक देते हैं। अब आपको एक बड़ी अच्छी तस्वीर दिखाता हूँ। अब तस्वीर दिखाता हूँ आपको मुख्यमंत्री जी के मोहल्ला क्लिनिक की, जहां पर मुख्यमंत्री जी आज खुद इलाज कर रहे हैं। तो कैसे इलाज कर रहे हैं ये आपको हकीकत दिखाता हूँ। तो ये हकीकत है। अभी कैमरा उधर मत ले जाइएगा, कैमरा उधर मत ले जाइएगा। अभी अभी पहले ये दिखाएंगे कि मुख्यमंत्री जी खुद कैसे इलाज कर रहे हैं। तो इधर आइएगा, ये देखिए, यहाँ मुख्यमंत्री जी खुद इलाज कर रहे हैं। ये तस्वीर है, खुद इलाज कर रहे हैं। और ये मोहल्ला क्लिनिक है जिसका बार-बार जिक्र किया जाता है आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal की तरफ से, लेकिन ये है मोहल्ला क्लिनिक की हकीकत। ये ताला लगा हुआ है, ये मोहल्ला क्लिनिक है, नीचे जो जनता है वो खाना खा रही है। तो ये मोहल्ला क्लिनिक है जिसके बारे में कहा जाता है कि मोहल्ला क्लिनिक का जब जिक्र किया गया था तब ये मोहल्ला क्लिनिक चला गया। ये खुलता है कभी? खुलता है, ठीक है। तो ये मोहल्ला क्लिनिक जो है इसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। हाथ जोड़ दिए गए हैं, वहाँ ताला पड़ा है और ऊपर हाथ जोड़ दिए गए हैं कि मोहल्ला क्लिनिक। हाँ, तो ये जो है ये मोहल्ला क्लिनिक की जो हकीकत आपको दिखा दें कि गंदगी किस हिसाब की है। और ये है मोहल्ला क्लिनिक, तो मतलब ये वो जगह है जहां से आप स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। हालांकि पन्नियां अभी भी चढ़ी हुई हैं और ऐसा का तैसा ही बंद है। फोटो जरा फोटोग्राफी बहुत बढ़िया की गई है। चारों तरफ Arvind Kejriwal जी का फोटो है, चारों तरफ आम आदमी मोहल्ला क्लिनिक, आम आदमी पार्टी का भरपूर प्रचार है, लेकिन हकीकत क्या है, हकीकत आप देख चुके हैं। तो ये हकीकत है मोहल्ला क्लिनिक की। जब हम यहाँ पर जानने की कोशिश करते हैं कि मोहल्ला क्लिनिक किस तरह से चल रहा है और किस तरीके से दिखता है, तो आप लोग, आप लोग कैसे घूम रहे हैं, कहाँ से हैं?
हम लोग जहन्नम से आए।
हाँ?
जहन्नम से।
जहन्नुम से आए हैं, ठीक है। तो बड़ा बढ़िया जवाब दिया आपने, आपको मुबारक हो, ठीक है। तो ये जो तस्वीर है जहाँ की जनता भी अपने आप को बताती हो कि हम जहन्नुम में रह रहे हैं, इतना दुखी क्यों है जीवन से?
हम जिंदगी से पूरी दुखी है।
क्यों, किससे, क्यों दुखी है इतना?
अपनी जिंदगी से, अपने आप से, और किसी से नहीं।
अच्छा ठीक है, तो चलो जिंदगी से दुखी हैं, इनकी बातों को बाद में समझेंगे। तो ये तस्वीरें हैं दरअसल दिल्ली की, जहां पर रैन क्या है, बसेरा क्या है और किस तरीके से कॉमेडी चल रही है इस देश में, किस तरीके से मजाक चल रहा है, वो भी आप देख सकते हैं कि रैन बसेरे के नाम पे जो लोग हैं वो वहीं सो रहे हैं, यहाँ तक आ नहीं पाते, व्यवस्था उतनी हो नहीं पाती। और साथ ही साथ मोहल्ला क्लिनिक की आखिर हकीकत क्या है वो भी आपको दिखा रहे थे। और देश क्या तरक्की करेगा जब तक इस तरीके की तस्वीरें बीच सड़क पर इस तरीके की तस्वीरें सामने आती रहेंगी जहां कूड़ा करकट फेंकने से लोग बाज नहीं आएंगे, तब तक क्या स्वच्छता अभियान चलेगा और क्या भारत स्वच्छ होगा? भारत ऐसे स्वच्छ होगा? नहीं बताइए, भारत ऐसे स्वच्छ होगा?
नहीं नहीं।
जब तक खुद ही कूड़ा करकट फेंकते रहोगे तो नरेंद्र मोदी आएंगे क्या झाड़ू लगाने इधर?
नहीं।
हाँ?
नहीं।
इतना तो समझते होंगे। क्या योगी आदित्यनाथ आएंगे झाड़ू लगाने या नरेंद्र मोदी आएंगे?
कोई नहीं आएगा भाई।
कभी हो सकता है।
कितने को समझाइएगा, समझाते समझाते हालत का वो जो
जनता जो है बड़ा समस्या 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 समस्या, बीच रोड पे थूक रहे हैं पान मसाला खाकर, बीच रोड पे कचरा फेंक रहे हैं, तो कौन आएगा? नरेंद्र मोदी आएंगे या योगी आदित्यनाथ आएंगे? कौन आएगा?
हम लोगों को ही करना पड़ेगा जी।
नहीं, ये तो फिर वो कहिए ना सरकार ने गंदगी कर रखी है, तो Arvind Kejriwal खुद आए क्या झाड़ू लेके?
गलत है ना ये चीज़। ये तो यहाँ ये लोग रह रहे हैं, इन लोगों ने ये गलत कर रखा है।
तो जनता दरअसल खुद समझ ले कि खुद जब तक नहीं बदलेंगे तब तक भारत का क्या स्वच्छता अभियान होगा और क्या हो सकेगा। ये आज एक गंभीर सवाल है जिसके साथ आपको छोड़कर जाऊंगा। तो हम जा ही रहे थे, लेकिन जिस कचड़े की मैं बात कर रहा था, जब हम जा रहे थे तो मैं जिस कचड़े की बात कर रहा था जो यहाँ पर पड़ा था, उसको उठाकर फेंक दिया इसने। नाम क्या है आपका?
मोंटी कुमार।
यार मूर्ति, अब जब मैंने कहा, जब चिल्लाया, तब तुम भी पीछे से आए, आप भी आए, आपने उसको फेंक दिया। ये गलत था कि नहीं है?
गलत है गलत है। हम तो उठा के फेंक दिए सर।
कब तक फेंकेंगे आप? मैं वही कह रहा हूं, कब तक फेंकेंगे आप? फेंकने वाले जब तक नहीं रुकेंगे।
सर मैं अकेला तो दिल्ली की सफाई नहीं कर सकता हूँ, केजरीवाल भी नहीं कर सकते हैं। सब मिल के करेंगे तो तभी होएगी।
भाई सब मिलके करेंगे तभी होगी। कितनी खूबसूरत बात कही है इन्होंने। बहुत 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 शुक्रिया आपका। तो ये थी बात कि किस तरीके से गंदगी है, सब कुछ है, लेकिन एक इंसान खुद आगे चलकर आया, उसने खुद उठाकर किसी और का कचरा फेंक दिया। तो जो कचरा फेंक रहे हैं दरअसल वो कचरा है, और अब वो समझ लें कि अब ज्यादा दिन कचरा फेंकने की जो तबीयत है ये चलेगी नहीं, इस तबीयत में सुधार करिएगा। पहले आपको दिखा दूं कि तड़कती भड़कती दिल्ली क्या कुछ समेटे हैं। सबसे पहले ये तस्वीरें देखिए कि गाड़ियों की रफ्तार है और तेज तरमतार है, लेकिन उसके पीछे एक मोहल्ला क्लिनिक है जो क्या हकीकत रखता है। मोहल्ला क्लिनिक में सिर्फ और सिर्फ Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी के नेताओं की तस्वीरें लगी हैं, पटा पड़ा है पूरा, दरवाजे पर हाथ लगे हुए हैं जो जुड़े हुए हैं, और नीचे एक ताला लगा हुआ है जो ताला बताता है कि किस तरीके का मजाक चल रहा है। तो मजाक के साथ आपको आज छोड़ के जाता हूं। Aawaz का कार्यक्रम आप देख रहे थे, फिलहाल के लिए शुक्रिया।